हिंद दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं लास्ट लेक्चर में हम जो है थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव लगा चुके हैं। उससे लास्ट लेक्चर में हमने कुणिंद वंश को अच्छे से कवर किया था। अब कुणिंद वंश के बाद जब हमने ट्रिक लगाई थी कोई शक नाम बताओ पीके वाली, तो क से तो कुणिंद हो गया था, और फिर शक के बाद जो हम पढ़ेंगे सा से तो शक पढ़ेंगे और क से कुषाण पढ़ेंगे, तो इनका सीक्वेंस पढ़ते चलेंगे आगे। तो जो शक शासक थे कुणिंद के बाद आए, यानी कि आप कह सकते हैं जब अमोघभूति की मृत्यु हो जाती है, जो शक्तिशाली कुणिंद शासक था, उसके बाद किसकी सत्ता स्थापित हो जाती है मैदानी क्षेत्र में? शक शासक की। तो मैदानी क्षेत्र में कुछ समय तक शासन करते हैं। ये पशु चारक और पशुपालक, यानी कि घोड़ा है पशु चालक, जो पशु पा पशु चारक होते हैं ना, उन पालने वाले, उनकी तरह की ये जाति थी। ठीक, मैदानी क्षेत्रों के कुछ हिस्सों पर उन्होंने शासन किया। तो मैदान के पूरे उत्तराखंड में केवल मैदानी क्षेत्र पर तो यह शासन किया, लेकिन ऊपर के साइड अभी भी कौन जिंदा है? कुणिंद। कुणिंद शासन कर रहे हैं, यानी कि कुणिंद का पतन होना शुरू जो है किसने कर दिया था? शक ने कर दिया था। इसका साक्ष्य जो मिलता है, एक तो इनके द्वारा जो कुमाऊं में शक संवत कैलेंडर चलाया गया वो साक्ष्य है। दूसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट जो अल्मोड़ा में सूर्य का कटार मंदिर है, है ना, सूर्य का कटारमल मंदिर है ना, उस मंदिर का जो साक्ष्य है जिसका निर्माण जो कराया था वो किसने कराया था? शक शासकों ने कराया था। तो आप ध्यान रखेंगे कटारा, तो कटारा आदमी कैसे खाता है? शक कर करके चूस चूस के खाता है ना, तो शक कटारमल का सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। तो ये कौन थे? शक थे, जो पुष्टि करते हैं किसकी? शकों के निर्माण की उत्तराखंड में। ठीक है, नेक्स्ट फिर शक के बाद कौन है? कुषाण। शक के बाद कुषाण शासन करते हैं कहाँ पर? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कुषाण शासकों को जो चीनी इतिहासकार हैं वो यूची जाति का मानते हैं। किस जाति का? यूची जाति का। और कुषाण वंश का जो सबसे महत्वपूर्ण शासक है, जो शक्तिशाली शासक है, वो कौन है? कनिष्क। अब जहाँ पर शासन कर रहे थे शक उत्तराखंड के निचले वाले हिस्से पर, वहाँ कौन आ गया अब जो शक्तिशाली शासक मैदानी क्षेत्र में? कनिष्क। ये वही कनिष्क है जिसकी राजधानी पुरुषपुर यानी कि पेशावर थी, और ये वही कनिष्क है जिसके द्वारा रेशम रेशम मार्ग पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। रेशम मार्ग पर स्थापित करने वाला या शासन करने वाला शासक कौन था? कनिष्क था। ये ध्यान रखेंगे। कनिष्क द्वारा ही भारत में शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे। कनिष्क यानी कि कुषाणों ने भारत में शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे। किसने? कुषाणों ने। यहाँ तक सबसे चीज़ें सब क्लियर। इनकी जो उल्लेख मिलता है, यानी कि पता कैसे लगता है, जो जो हमें इसकी जानकारी देते हैं कुषाण वंश की, वो है पैंतालीस स्वर्ण मुद्राएं जो 1972 में मिली थी। देखो, एक तो कुषाण वंश ने सबसे ज़्यादा क्या स्वर्ण सोने की मुद्रा चलाई थी, इसलिए पैंतालीस स्वर्ण मुद्राएं 1972 में मुनि की रेती ऋषिकेश से मिलती है। ये चीज़ हम जो है जब हमने इतिहास के बारे में पढ़ा था पुराने वाले में, जहाँ से बहुत चीज़ें मिल रही थी, वहाँ कवर किया है।
कुषाणकालीन अवशेषों के प्रमुख स्थल में वीरभद्र, मोरध्वज और गोविषाण, जिनके वर्तमान नाम वीरभद्र का ऋषिकेश, मोरध्वज कोटद्वार और गोविषाण काशीपुर है। ये तीनों पॉइंट आप ध्यान रखेंगे, ये किसके कुशा कुषाणकालीन अवशेषों के बारे में जानकारी देते हैं। अब शक संवत कुमाऊं क्षेत्र में तो शक ने चलाया था, लेकिन पूरे भारत में लागू करने वाला कौन था? कनिष्क था, जिसने अठहत्तर ईस्वी में इसको लागू किया था। ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। अब जब कुषाण स्थापित हो गए थे तो इनको भी कोई ना कोई पतन जरूर करेगा। तो कुषाणों का पतन करने का प्रमुख जो मुख्य भूमिका थी वो योद्धे वंश की थी। कौन से वंश की? योद्धे वंश या यदु वंश भी बोलते हैं। अब इनकी सहायता कौन करेगा? जैसे कि पूरा उत्तराखंड, इसमें पहले शासन कौन कर रहा था? शक आ गए थे। शक को हटाया किसने? कुषाण ने। अब कुषाण कर रहे हैं, लेकिन कुणिंद तो ऊपर था। अब योद्धे वंश ने क्या किया? कुणिंदों की सहायता से इस कुषाण वंश का भी अंत कर दिया। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रहेगा। और यदु वंश की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? जो यदु वंश के दिव है ना, दिव और त्रि मुद्रा लेख प्राप्त हुए हैं, उन सिक्कों से जो है योद्धे वंश की जानकारी मिलती है। ये योद्धे वंश जो कहाँ शासन कर रहा था? जौनसार बाबर का क्षेत्र है, जो देहरादून में जौनसार बाबर का क्षेत्र है, और कालो डांडा जिसको वर्तमान में क्या बोलते हैं, लैंसडाउन, उस क्षेत्र में जो है ये शासन कर रहे थे और वहीं से इनकी मुद्राएं प्राप्त हुई हैं। तो इसके बारे में आपको योद्धे वंश के बारे में केवल इतनी जानकारी रखनी है। वहीं दूसरी ओर इस पूरे उत्तराखंड में जहाँ पर कालसी है, है ना, कालसी प्रदेश का शासन था, वहाँ पर एक वंश और शासन कर रहा था जिसको हम गोत्रीय वंश बोलते हैं। वंश इंपॉर्टेंट है क्यों? क्योंकि इसका जो प्रतापी शासक है सीलवर्मन, उस सीलवर्मन के अश्वमेध यज्ञ यज्ञ की जानकारी मिलती है। यज्ञ प्राप्त होते हैं कहाँ से? यमुना तट कालसी से, जगतग्राम देहरादून से और पुरोला उत्तरकाशी से। तो तीनों के तीनों कहाँ? अश्वमेध यज्ञ कराने वाला शासक कौन था? सीलवर्मन। या क्वेश्चन पूछ ले, प्रतापी शासक सीलवर्मन किस वंश का शासक था? तो कौन सा था? गोत्रीय वंश था। इस सीलवर्मन ने बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण भी कराया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। बाढ़ वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण किस शासक ने कराया? तो कौन थे? सीलवर्मन थे। तो यज्ञ पे तो आदमी देखो सीख जाता है ना, यज्ञ पे जब यज्ञ चलता है तो यज्ञ वेदिका होती है जहाँ पर हवन होता है, उस पर आदमी क्या हो जाता है? सील जाता है, सील या सुखा लेते हैं या सीख जाता है, इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं सीलवर्मन को। अब पतन तो इस वंश का भी होना था। पतन होने का कारण बताया गया है केंद्रीय शक्ति की निर्बलता, यानी कि इनमें केंद्रीय शक्ति की निर्बलता थी, इसलिए ज़्यादा समय तक शासन नहीं कर चुके। ठीक, उसी के दौरान यदि हम पढ़े इंडियन हिस्ट्री में गुप्त काल में जो कुनिंद थे, कुनिंदों ने एक राज्य स्थापित किया था जिसको कर्तपुर राज्य बोला गया था।
इस करतपुर राज्य का उल्लेख, इस करतपुर राज्य का उल्लेख समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है, जिसमें करतपुर राज्य की राजधानी कार्तिकेयपुर बताई गई है। तो करतपुर राज्य की राजधानी क्या थी? कार्तिकेयपुर। और करतपुर राज्य की जानकारी का उल्लेख कहाँ से मिलता है हमें? समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है। जो करतपुर राज्य था वो उत्तराखंड, हिमाचल व रुहेलखंड का उत्तरी भाग था, यानी कि ये आपका उत्तराखंड, फिर इसके बराबर में हिमाचल और रुहेलखंड का उत्तरी भाग था। इसको हम क्या बोला गया? करतपुर राज्य, जिसकी राजधानी कार्तिकेयपुर थी। जब यहाँ से गोत्रीय वंश का जो है समापन हो जाता है निर्बलता के कारण, तब उस पर आगे छठवीं शताब्दी में जो नागवंश स्थापित हो जाता है। ये वह नागवंश है जो कुणिंदों का पूरी तरीके से सफाया कर देता है। तो क्वेश्चन पूछ सकता है, कुणिंदों का पूरी तरीके से सफाया करने वाला वंश नागवंश, यानी कि इसने पूरी तरीके से डस लिया। नाग ने किसे डस लिया था? कुणिंदों को, ठीक। और जबकि शुरुआत कहाँ से हो गई थी? कुणिंदों के बाद जब शक आ गए थे, फिर कुषाण आ गए थे, ठीक। अब नागवंश ने पूरी तरीके से किसका खत्म कर दिया? कुणिंद वंशों का, ठीक है। इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? दो त्रिशूल लेख मिलते हैं हमें ब्राह्मी लिपि के, एक रुद्र महादेव जम्मू कश्मीर और एक गोपेश्वर चमोली। तो जिसमें गोपेश्वर में क्या है, चार राजाओं का उल्लेख मिलता है। इसके लिए हमने ट्रिक भी लगाई थी, जो त्रिशूल होता है ना, घोप देते हैं, छठी शताब्दी के हैं और वही छठी सातवीं सदी के आसपास नागवंश जो है भारत में, सॉरी उत्तराखंड में शासन करता है। तो चार राजाएं कौन से थे, आप उनको अच्छे से याद करेंगे। एक तो असुनाग, स्कंदनाग, विभुनाग, गणपति नाग। असुनाग, स्कंदनाग, विभुनाग और गणपति नाग। तो इन चारों नागवंश के जो राजाओं का उल्लेख किसमें मिलता है? गोपेश्वर के त्रिशूल अभिलेख में मिलता है। गोपेश्वर का त्रिशूल अभिलेख किससे संबंधित है? नागवंश से है। नाग जो शिव जी होते हैं और त्रिशूल भी शिव जी रखते हैं, तो त्रिशूल अभिलेख का संबंध नागवंश से है। गणपति नाग के बारे में क्या ध्यान रखना है? सर्वाधिक शक्तिशाली शासक। क्वेश्चन पूछ सकता है, नागवंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक है तो कौन है वो? गणपति नाग है, ठीक है। यानी कि पति आ रहा तो ये इसमें सर्वाधिक शक्तिशाली हो गया गणपति। इसमें ही यद्दों का अस्तित्व मिटा दिया था। किसने? गणपति नाग ने यद्दों का अस्तित्व मिटा दिया, क्योंकि यद्दो वंश भी शासन कर रहा था। और इसके द्वारा राज्य का विस्तार किया गया करतपुर से लेकर कश्मीर तक। जो करतपुर वाला क्षेत्र था ना, जो कुणिंद ने बसाया था, उस करतपुर से लेकर इसने कश्मीर तक का भी क्षेत्र जो जीत लिया था। किसने? गणपति नाग ने, ठीक है। अब यदि इसकी बात करें नागवंश की, तो कोई खास जानकारी नहीं प्राप्त होती। नागों के पतन के बाद कन्नौज का जो मोखरी वंश है वो उत्तराखंड पर स्थापित हो जाता है। एक छोटा सा पॉइंट नोट में और ध्यान रखेंगे, जो छांगलेश वंश है पांचवी सदी का, इसकी जानकारी जो हमें प्राप्त होती है लाखामंडल शिलालेख से। लाखामंडल शिलालेख देहरादून का है जो, उससे जानकारी प्राप्त होती है। तो इसके लिए हमने ट्रिक लगाई थी छांगलेश यानी कि छलांग। छलांग व्यक्ति ज़्यादा कब लगाता है? जब उसके पास लाखों के बंडल इकट्ठे हो जाएं, लाखों रुपए के बंडल इकट्ठे हो जाए, तब व्यक्ति ज़्यादा छलांग लगानी शुरू कर देता है, ठीक। इसी लाखामंडल से जो राजकुमारी ईश्वरा है उसका शिलालेख भी प्राप्त हुआ है। इसी लेख में यदुवंशी राजाओं की राजधानी सिंहपुर बताई गई है। तो सिंहपुर के यदुवंशी राजाओं की जानकारी किस लेख से मिलती है? तो वो लाखामंडल लेख से मिलती है। ठीक है, इस यदुवंशी राजा में जो इसका संस्थापक है यदुवंश का, उसको आप ध्यान रख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट भी हो सकता है, सेन वर्मन है ना, संस्थापक तो पूछ सकता है सेन वर्मन किस वंश का संस्थापक था, तो आप ध्यान रखेंगे यदु वंश का था। और राजधानी क्या थी? सिंहपुर थी। तो आगे चलकर जो नागवंश उत्तराखंड में शासन कर रहे थे उनको कौन हरा देता है? कन्नौज का जो मोखरी है प्रथम शासक हरिवर्मा, वो उनका पतन कर देता है और उत्तराखंड पर शासन स्थापित हो जाता है। किसका? मोखरी वंश का। शासन तो कुछ समय के लिए ही करते हैं लेकिन स्थापित तो हो जाता है। इसका प्रथम शासक पूछ सकता है हरिवर्मा और अंतिम शासक ग्रह वर्मा। ग्रह वर्मन नहीं, ग्रह वर्मा है, इसको आप ठीक कर लेंगे, ग्रह वर्मा। तो ग्रहण किसने लगाया अंतिम शासक? ग्रह वर्मा ने। और हरि का जाप करते हुए मोखरी, हरि मोखरी, तो मोखरी वंश का संस्थापक हरिवर्मा और अंतिम ग्रहवर्मन कुछ समय तक शासन करता है। जब ग्रहवर्मा की हत्या हो जाती है तो इसका जो क्षेत्र है वो इसका बहनोई है जो हर्षवर्धन, थानेश्वर का जो थानेश्वर का वर्धन वंश है उसका शासक है हर्षवर्धन, उसके अधीन चला जाता है। कौन सा क्षेत्र जिस पर कौन शासन कर रहे थे? मोखरी वंश शासन कर रहे थे। तो जब इसकी बहन है जो ग्रहवर्मन की, उसकी शादी किससे हो जाती है? हर्षवर्धन से। तो हर्षवर्धन के जो है अंडर में सारा का सारा जो हिस्सा चला जाता है। तो आगे चलकर हम पढ़ते हैं इसमें थानेश्वर का वर्धन वंश। तो मोखरी के बाद उत्तराखंड पर बाहरी राजवंश की सत्ता स्थापित हो जाती है। तो बाहरी राजवंश कौन था पहला? वो था वर्धन वंश, बाहरी वर्धन है ना, बाहरी वर्धन, इसको ऐसे ध्यान रखेंगे, बाहरी वर्धन वंश। ठीक, पर्वतीय राजकुमारी से विवाह करता है जो ग्रहवर्मा की बहन थी। और जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? जो बाणभट्ट की हर्षचरित है, इसमें उल्लेख मिलता है कि हर्षवर्धन ने उत्तराखंड की यात्रा की थी। और उत्तराखंड की यात्रा के दौरान ही जो है आपको ये जानकारी भी मिलेगी, जो चीनी यात्री था ह्वेनसांग, ह्वेनसांग ने भी हर्षवर्धन के समय भारत की यात्रा की है और वो उत्तराखंड भी आया है। तो हर्षवर्धन की जो इसकी ह्वेनसांग की जो पुस्तक है सीयू की, सीयू की में उल्लेख करता है उत्तराखंड को करता है पोलीहिमोपुलो नाम से, और हरिद्वार को मोयुलो बताता है, जिसका क्षेत्र ये बीस ली बताता है, चाइनीज जो माप है उसमें। और जो इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है, हर्षवर्धन के समय बौद्ध धर्म भी था, जब चीनी यात्री आ रहा है तो उत्तराखंड को बौद्ध साहित्य में ब्रह्मपुर बताया गया है, इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखेंगे। बौद्ध साहित्य में ब्रह्मपुर, बौद्ध साहित्य में ब्रह्मपुर, तो ध्यान रखें ना, बौद्ध साहित्य में ब्रह्मपुर किसको बोला गया? उत्तराखंड को। यहाँ तक चीजें कवर।
इसलिए तो बताया गया इसने कि बौद्ध धर्म का बोलबाला था और बौद्ध धर्म में उत्तराखंड को क्या बोला गया? ब्रह्मपुर बोला गया है। इसने तीन क्षेत्रों का वर्णन मिलता है किसमें? जो ह्वेनसांग की पुस्तक है सीयू की। एक तो ये ब्रह्मपुर का उल्लेख करता है, शत्रुघ्न का और गोविषाण का। तो इनका भी हम उल्लेख देखेंगे मैप के द्वारा कौन सा कहाँ पर स्थापित था। तो जो बाणभट्ट है अपनी पुस्तक हर्षचरित्र में क्या बोलता है कि जो काशीपुर है, जिस जो गोविषाण है, वर्तमान में क्या नाम है उसका? काशीपुर। मयूरपुर है, वर्तमान में नाम हरिद्वार। ब्रह्मपुर, जिसको पूरे क्षेत्र को कनिंघम ने भी क्या बोला है? ब्रह्मपुर किसे बोला था कनिंघम ने? कनिंघम ने जो गढ़वाल था प्लस कुमाऊं था, उस पूरे क्षेत्र को कनिंघम ने ब्रह्मपुर बोला है। तो उसी ब्रह्मपुर को जो है हर्षचरित्र में क्या बोला गया है? उत्तराखंड बोला गया है। और इस ब्रह्मपुर को ही सबसे बड़ा क्षेत्र बताया गया है, जिस पर छठवीं सदी में पौरव वंश का शासन स्थापित होगा आगे चलकर। तो अगले लेक्चर में तो हम पौरव वंश पढ़ेंगे, ठीक। इसकी पुष्टि जो कनिंघम भी कर रहा है, कनिंघम भी कब कर रहा है? छह सौ अड़तालीस ईस्वी में हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद, यानी कि हर्ष के पश्चात जो मध्य हिमालय में कन्याकुब्ज वर्धन वंश है, कन्याकुब्ज में है ना, वर्धन वंश कहाँ पर स्थापित था? कन्याकुब्ज में। तो कन्याकुब्ज में किसका शासन था? हर्षवर्धन का शासन था। उसमें जब मृत्यु हो जाती है हर्षवर्धन की, उसके बाद जो राज्य है छोटे छोटे गढ़ों में टूट जाता है, यानी कि बहुराजकता का युग आ जाता है। बहुराजकता के युद्ध में, युग में जो मुख्य गढ़ टूटते हैं उनमें मुख्य गढ़ में एक तो आप शत्रुघ्न, गोविषाण, ब्रह्मपुर और सुवर्ण गोत्र राज्य, ये चार मुख्य रूप से पढ़ते हैं। और टूटते किस प्रकार हैं आप इस मैप में देख सकते हैं। ये पूरा मैक्सिमम क्षेत्र अंदर वाला ब्रह्मपुर बताया गया है, ठीक है। गंगा से, सॉरी, ब्रह्मपुर गंगा से काली तक का विस्तृत क्षेत्र, तो गंगा नदी और काली तक का क्षेत्र ब्रह्मपुर बताया गया है। शत्रुघ्न गंगा का पश्चिमी भाग, यानी गंगा यहाँ पर आ रही है तो इसका पूर्वी भाग तो इधर होगा, पश्चिमी भाग इधर हो गया। ये पश्चिमी भाग को क्या बोला गया है? शत्रुघ्न, गंगा का पश्चिमी भाग। रामगंगा से शारदा तक गोविषाण, यानी कि नीचे की साइड क्या था? गोविषाण था। और ब्रह्मपुर पूरा क्षेत्र था जिसको क्या बोला गया? पर्वताकार राज्य, क्योंकि ये सबसे बड़ा गढ़ था जिसमें छठी सदी में पौरव वंश का शासन स्थापित हो जाएगा। तो पर्वताकार राज्य पता लग गया ब्रह्मपुर है, जिसमें कौन शासन करेगा? पौरव वंश शासन करेगा। तो सुवर्ण गोत्र या पूर्वी स्त्री राज्य कहाँ था? सुवर्ण गोत्र जो सबसे ऊपर का इलाका था, पूर्वी स्त्री राज्य बोला गया जिसको, या सुवर्ण गोत्र राज्य, उस पर शासन स्थापित होगा अलग से। तो ये चार मुख्य गढ़ थे। अब इन गढ़ को जोड़कर हम जब आगे पढ़ेंगे तब देखते हैं कौन सा गढ़ बनेगा। फिलहाल हम ब्रह्मपुर जो मेन राज्य है उसमें किसका वंश स्थापित होगा? पौरव वंश का। तो पौरव वंश के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। कई बुकों में हर्ष के बाद जो है ना कई सारे राजाओं का उल्लेख किया गया है, लेकिन इनके अभिलेख उत्तराखंड पर अधिकार होने की घोषणा करते हैं, लेकिन इनकी कोई मुद्रा नहीं होती, इसलिए हम इसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। सीधा आप किसके बाद पढ़ेंगे हम, जो कन्याकुब्ज है उससे जो ये वंश टूटे, गढ़ टूटे, उनमें जो सबसे बड़ा था ब्रह्मपुर, सबसे बड़ा गढ़ था, उस पर जो पौरव वंश स्थापित होगा उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे।